तो चलो बच्चों स्टार्ट करते हैं इस वाले क्वेश्चन को, देखते हैं इसमें क्या कर रहे हैं कि ये, ये देखो, ये बेसिकली एक क्वेश्चन है जिसमें हमें ये बात प्रूव करना है कि demonstrate that gravitational force acting on a particle A inside the spherical layer of matter equal to zero. मतलब अगर ये स्फेरिकल सेल है, ये स्फेरिकल लेयर है, यूनिफॉर्म स्फेरिकल लेयर है, तो ये यूनिफॉर्म स्फेरिकल लेयर है और इसके अंदर जो नेट फोर्स है वो ज़ीरो है, क्योंकि नेट फील्ड ज़ीरो है। तो ये बात हमें डिमॉन्स्ट्रेट करना, मतलब प्रूव करना मेरे भाई। तो अगर मुझे ये बात प्रूव करना है तो ये हमें प्रूव करना है कि ऐसा होता है, ठीक है। तो इसको प्रूव करने के लिए चलो एक सेल ले लेते हैं सबसे पहले। और अगर मैं यहाँ से एक सेल ले लेता हूँ तो ये तो ये, ये इस सेल का सेंटर सी है और ये, ये एक पॉइंट लेता हूँ और यहाँ पर मैं एक मास रख देता हूँ एम नॉट, ठीक है। और ये जो सेल है इस सेल का मास मैं कैपिटल एम ले लेता हूँ, कोई दिक्कत परेशानी वाली बात नहीं होनी चाहिए। अब यहाँ से ये, अब इस सेल पे मैंने राइट सर्कुलर कोन बना लिए हैं, ठीक है ना। आप ऑब्लिक्यू लोगे तो थोड़ा सा कैलकुलेशन डिफिकल्ट हो जाएगा, बात समझ में आ रहा। मैं राइट सर्कुलर कोन ले लिया हूँ और राइट सर्कुलर कोन को यहाँ से ये वाला जो, ये वाला जो कोन है, ये कोन, ये इसका, ये कोन, इसका रेडियस यहाँ से ये आर वन है, ये यहाँ से लें और यहाँ पर मैं मास रख दिया हूँ, ध्यान रखना, यहाँ पर मैं पॉइंट मास रख दिया हूँ जिस पे अट्रैक्शन हो रहा है, ये पॉइंट मास रख दिया। चलो अब यहाँ से ये वाला जो सर्कुलर कोन है, दूसरा वाला जो कोन है, देखो इधर ये दूसरा वाला है और ये राइट सर्कुलर कोन लिया हूँ जिससे कैलकुलेशन थोड़ा सा आसान होगा। अगर आप दूसरा कोन ले लोगे तो थोड़ा सा कैलकुलेशन डिफिकल्ट हो जाएगा। तो यहाँ से ये जो, ये जो इस पॉइंट पी पी पे जिस पॉइंट पे मैं पार्टिकल रखा हूँ उससे ये वाला जो डिस्टेंस है वो आर टू है, कोई दिक्कत परेशानी वाली बात तो है नहीं। तो अब, अब ये देखो ये वाला एंगल कितना होता है, हाउ मच दिस एंगल, ये जो एंगल है थीटा है, ठीक है। तो ये भी एंगल बाइसिमेट्रिकली थीटा है, तो ये भी, ये भी एंगल क्या है थीटा है, तो ये भी एंगल थीटा है, ठीक है, क्योंकि राइट सर्कुलर कोन लिया हूँ। तो ये यहाँ से देखोगे जब तुम, तो अगर ये एंगल थीटा है कोन का, तो सॉलिड एंगल का एक कॉन्सेप्ट आपको पता होगा कि अगर ये थीटा है तो ये थीटा है, तो सॉलिड एंगल जो होता है, सॉलिड एंगल, तो ये पूरा जो सरफेस एरिया है, ये सरफेस एरिया वो कितना यहाँ सॉलिड एंगल बना रहा है, तो सॉलिड एंगल इसका एरिया, इसका एरिया अपान ये वाला जो डिस्टेंस है रेडियस, ये आर का स्क्वायर। तो ये जो एरिया होती है वो कितना होती है भाई, तो पूरा एरिया फोर पाई आर स्क्वायर होता है, तो ये एरिया होता है टू पाई आर स्क्वायर और one minus cos theta, I hope कि आप ये पढ़े होंगे मैथमेटिक्स में, और ये आर का स्क्वायर, ठीक है। तो ये आर स्क्वायर, ये आर स्क्वायर को कैंसिल कर दिया, तो पूरा जो सॉलिड एंगल होता है कोन का वो होता है two pi one minus cos theta, theta इसका वर्टेक्स एंगल का ये वाला जो थीटा है, ये वाला एंगल वर्टेक्स एंगल ये वाला, बात समझ में ये सॉलिड एंगल है। तो अब देखो, तो जब तुम, अब मैं क्या करूँगा कि यहाँ पे ये जो छोटा सा एलिमेंट है, ये जो एलिमेंट कंसीडर इसको, ये मैं ये वाला जो एलिमेंट है, ये एलिमेंट, तो इस एलिमेंट का मास डी एम है, समझ रहे हो ना, इस एलिमेंट का मास डी एम है। तो ये जो, ये जो एलिमेंट है इसका मास डी एम वन है और ये जो मास है इसका मास डी एम टू है। तो ये दोनों इस पॉइंट मास को अट्रैक्ट कर रहे होंगे। बात समझ में आया? तो सबसे पहले हाँ, स्मॉल अट्रैक्शन पहले वाले पार्ट में करें तो अट्रैक्शन फोर्स पहले वाले पार्ट डी एम में G D M one, G D M one और M naught over distance R का आर वन का स्क्वायर। ये बात समझ में आया होगा सबको। तो डी एम वन क्या है, मास ऑफ द आर्क, जो कोन, छोटा वाला कोन है, तो डी एम जो है वो मैं sigma multiplied by, sigma multiplied by area D A area, where sigma is the mass density, mass density per unit area है, mass density per unit area है। तो mass density per unit area है, तो मैं छोटू एरिया से मल्टीप्लाई कर दूं तो मुझे डी एम वन की वैल्यू पता चल जाएगी यार। उसी तरह से डी एम टू की वैल्यू जो आ जाएगी, ये एरिया, छोटा एरिया जो भी है, और ये सिग्मा एरिया ए वन और एरिया ए टू, तो एरिया ए वन यहाँ से, तो ये वैल्यू अगर इसमें मैं पुट करूँगा तो जी और डी एम की value D sigma area A one और एम नॉट से मल्टीप्लाई कर दूं और आर वन का स्क्वायर। तो यहाँ से तुम देखोगे तो जो सॉलिड एंगल है उसको मैं जी है बाहर ले लेता हूँ, कोई दिक्कत परेशानी वाली बात नहीं है, और यहाँ से एम नॉट बाहर आ जाएगा और सिग्मा भी कांस्टेंट है, तो यहाँ से डी ए वन, समझ रहे हो, ओपन ओवर आर वन का स्क्वायर, ये, ये पूरा का पूरा क्या बना, सॉलिड एंगल, ये पूरा है सॉलिड एंगल, और इस सॉलिड एंगल की जो वैल्यू है वो सिग्मा है। तो इसका मतलब ये हुआ कि capital G M naught sigma, sigma, sigma हम लोग लिए थे मास डेंसिटी, और ये ओमेगा से मैं डिनोट कर देता हूँ, ये solid angle, this is the solid angle. तो ये जो है डी एफ वन, ये जो पहला फोर्स आ गया पहले कोन का, ठीक है। सिमिलरली जो दूसरा वाला कोन था लोअर कोन, उस हाँ लोअर कोन, तो लोअर कोन के बारे में बात करोगे तो इस पे जो फोर्स ऑफ अट्रैक्शन जब तुम निकालोगे तो ये कितना बनेगा भाई, तो लोअर कोन का force of attraction D F two आ जाएगा, तो capital G D M two lower cone का मास और राइट सर्कुलर कोन है तो एम नॉट ओवर ये आर टू का स्क्वायर। तो यहाँ से जो है वो जी एम नॉट कॉमन लो लोगे और यहाँ से जो है सिग्मा और डी ए टू और मल्टीप्लाइड बाई आर टू का स्क्वायर, तो यहाँ से सिग जी एम नॉट और सिग्मा बाहर ले लोगे तो D A two upon R two का स्क्वायर। तो ये वाला जो चीज़ है ये पूरा अगेन सॉलिड एंगल बना और ये जी एम नॉट सिग्मा और ये ओमेगा। तो यहाँ से डी एफ टू ये वाला फोर्स देख रहे, बात समझ में आ रहा है। तो कोई इंसिडेंट इनकी डायरेक्शन कैसे होगी भाई, अगर ये एस्पीयर है, ठीक है, अगर ये एस्पीयर एस्पीयर ड्रॉ करते हो यहाँ से, तो ये एस्पीयर ड्रॉ करते हो तो यहाँ से इस पॉइंट इस पॉइंट पर तुम देखोगे तो इस पॉइंट पे ये जो कोन, ऐसे कोन थे, ये वाला जो राइट सर्कुलर कोन थे, ये जो राइट सर्कुलर कोन है, ये वाला मास, दिस मास और ये वाला मास इस पे जो इस पॉइंट मास एम नॉट को कैसे अट्रैक्ट कर रहे हैं, तो ये पॉइंट एम नॉट को कुछ इस डायरेक्शन में अट्रैक्ट कर रहे हैं कि ये D F one, D F one इधर लगेगा और दूसरा इधर लगेगा डी एफ टू। तो ये डी एफ वन की जो वैल्यू है वो बराबर होगा डी एफ टू के और एक दूसरे से कैंसिल कर देंगे। तो इस पार्टिकल जो एम नॉट है, एम नॉट पे नेट फोर्स जो आ जाएगा वो ज़ीरो आ जाएगा। तो नेट फोर्स ज़ीरो आ जाएगा और यही बात हमें प्रूव करनी थी। तो आई होप कि आपको बेहतर तरीके से क्लियर होगा। और अगर आप दूसरा कोई कोन लोगे, मान लो हमने कोई ऑब्लिक्यू कोन ले लिया, ये है ऐसे, तो ये एस्पीयर है और आपने जो कोन लिया वो राइट सर्कुलर न लेके आपने ऐसे ले लिया, जो कोन है वो थोड़ा सा ऑब्लिक्यू कोन ले लिए, समझ रहे, ये राइट सर्कुलर कोन नहीं है। तो इस केस में इसका एक कंपोनेंट एरिया लेना पड़ेगा और मैं पहले से ही राइट सर्कुलर ले लिया तो मेरे लिए आसान था। बात समझ में आ गया। से दूसरा अप्रोच है इस क्वेश्चन को सॉल्व करने का, जो सेकेंड मेथड है। तो सेकेंड मेथड में मैं क्या करता हूँ भाई, ये प्रूव ही तो करना है कि नेट फोर्स जीरो है। तो अगर कोई सेल है, यहाँ से कोई सेल है आप देखोगे तो इस सेल के अंदर देखो पोटेंशियल, अगर मास एम है, रेडियस आर का सेल है, तो इसके अंदर जो पोटेंशियल है सरफेस के इक्वल होती है मेरे भाई, और इसकी वैल्यू क्या होती है भाई, कांस्टेंट होती है हर पॉइंट पे। तो सेंटर पर, यहाँ पर, यहाँ पर, यहाँ पर कहीं भी चले जाओगे सरफेस पे, सब पे पोटेंशियल की वैल्यू कांस्टेंट होती है। तो अगर इनसाइड बात करोगे तो इनसाइड भी तो यही पोटेंशियल होती है, V inside is equal to minus G M over R. तो फील्ड और पोटेंशियल में एक रिलेशन है, तो field is equal to minus D V over D X, तो equal to minus D V over D R और ए आ जाएगा, और पोटेंशियल की वैल्यू कांस्टेंट है तो इसका पूरा का डेरिवेटिव आर के रिस्पेक्ट में जीरो आ जाएगा। तो जब इनसाइड फील्ड ही जीरो है तो फोर्स को तो जीरो होगा ही। अगर कोई पार्टिकल रखोगे, ये रखोगे कोई पार्टिकल, तो इस पर कोई फोर्स ही नहीं लगेगा। तो आई होप कि आपको ये दोनों मेथड बेहतर तरीके से समझ में आ गया होगा। Thanks for watching this video. अगर मेरा वीडियो अच्छा लगता है तो यार सपोर्ट करो और मेरे चैनल के साथ बने रहो, और आपका सपोर्ट और प्यार की हमें बहुत ज़रूरत है बच्चों। Thanks for watching.